नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। houbara bustard ये एक पंछी है, एक माइग्रेटरी स्पीशीज ऑफ बर्ड है जो कि सर्दियों में अक्सर पाकिस्तान के कुछ प्रोविंसेस में देखने को मिलता है। पाकिस्तान का जो प्रशासन है वो अक्सर इस houbara bustard को हंट करने के लिए लाइसेंसेस इशू करता है टू वेरियस फैमिलीज जो कि यूएई को बिलोंग करती हैं या फिर सऊदी अरेबिया को बिलोंग करती हैं। ये जो है अधिकतर गल्फ नेशंस की कंट्रीज हैं जिनको पाकिस्तान इस प्रकार का लाइसेंस अवार्ड करता है। नाउ इस चीज़ को लेके काफ़ी सारे जो एनवायरमेंटल कंजर्वेशनिस्ट हैं, काफ़ी सारे जो पाकिस्तान के लोग हैं वो इस चीज़ से नाखुश हैं। ऑब्वियसली बनता भी है बिकॉज आप एक माइग्रेटरी बर्ड स्पीशीज़ को हंट करने का लाइसेंस दे रहे हैं जिसके नंबर्स, जिसके आंकड़े वैसे भी दुनिया भर में काफ़ी कम हैं। नाउ इसी चीज़ की बात करेंगे कि आखिरकार यहाँ पर ये पाकिस्तान ऐसा क्यों करता है, why does the Pakistan authority gives the licence to kill to these UAE princes, and also ये असल में यूएई के प्रिंस भी यहाँ पर आके ऐसा क्यों करते हैं, जानेंगे सभी चीज़ें। साथ ही में आपको कुछ जानकारी houbara bustard के बारे में भी प्रोवाइड की जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। studyIQ ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और आज सेल का आखिरी दिन है जिसके चलते आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट प्रोवाइड करवाया जा रहा था। यदि आप मुझसे हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं in a very interesting question and answer format तो इस कोर्स को ज़रूर बाय कीजिएगा जिसका नाम है थाउजेंड एमसीक्यूज हिस्ट्री, स्पेशली यदि आप यूपीएससी और स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं। ऑल राइट, तो सबसे पहले तो houbara bustard के बारे में कुछ बेसिक जानकारी आपको बताना चाहूँगा। जो आप राइट साइड में इमेज देख पा रहे हैं, this is the image of houbara bustard. तुलना करने के लिए आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं जो इंडिया का ग्रेट इंडियन bustard है जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में फॉल करता है as per the IUCN status. जो houbara bustard है, नंबर्स इसके भी ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। ये जो फॉल करता है वल्नरेबल कैटेगरी में फॉल करता है और ये भी एक लार्ज टेरेस्ट्रियल बर्ड है जो कि it is found in parts of Asia, Middle East and Africa, right. देखने में लेकिन काफ़ी हद तक सिमिलर है। इनफैक्ट जो bustard फैमिली को दोनों ही जो पंछी हैं वो बिलोंग करते हैं। अगर इनके आंकड़ों की बात करें तो एक, अ, कंजर्वेशन के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है जिसका नाम है international fund for houbara conservation, और इन्होंने बताया है कि दुनिया भर में लगभग तैंतीस हज़ार asian houbara bustards हैं और लगभग बाईस हज़ार नॉर्थ अफ्रीकन houbara bustards हैं। तो ये बेसिकली क्या है, एशियन और नॉर्थ अफ्रीकन का फ़र्क कैसे है उसको आप इस मैप में समझ सकते हैं। जो आपके asian houbara bustards हैं वो मेनली आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, that is the central Asian countries, जिसमें कि तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान वगैरह वगैरह जैसे देश आते हैं, और आपको कुछ हद तक मंगोलिया में भी देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद जो आपके नॉर्थ अफ्रीकन bustards हैं जिनके नंबर्स अप्रॉक्सीमेटली बाईस हज़ार के आसपास हैं, वो आपको देखने को मिलते हैं इस एरिया में, ठीक है, जो आपका नॉर्थ अफ्रीका का एरिया है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अब क्या होता है, ये एक माइग्रेटरी बर्ड स्पीशीज है, ठीक है, जो आपके सेंट्रल, अ, एशियन रिपब्लिक वाले एरियाज हैं, जब बहुत सर्दी पड़ जाती है तो ये यहाँ से माइग्रेट करना शुरू करते हैं, इस तरीके से माइग्रेट करना शुरू करते हैं।
ये यहाँ से माइग्रेट करते हैं और करते कराते यहाँ पे पाकिस्तान के बलूचिस्तान और पंजाब के प्रोविंसेस में पहुँच जाते हैं और इनफैक्ट बहुत सारे एरियाज़ ईरान के भी में रहते हैं और तुर्कमेनिस्तान के भी कुछ जो वार्मर एरियाज़ हैं वहाँ पर ये पहुँच जाते हैं सर्दियों के टाइम पे। और ये आप देख सकते हैं migratory, it is known to migrate in the thousands to Indian subcontinent every winter. और यहाँ पर ये पहुँच जाते हैं पाकिस्तान में, अरेबियन पेनिनसुला में एंड साउथ वेस्ट एशिया की और कंट्रीज में भी आपको देखने को मिल जाते हैं। This is about the houbara bustard, जो कि आपको जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। नाउ क्या हुआ है कि पाकिस्तान के जो पीएम हैं इमरान खान, इन्होंने स्पेशल परमिट्स दिए हैं for hunting protected species houbara bustards. आप देख सकते हैं 11 सदस्य हैं जो कि यूएई की रॉयल फैमिली के, जिनको कि परमिट दे दिया गया है, who have already arrived in Pakistan Panjgur district in Balochistan on Saturday. और ये अब आगे जाके इस houbara bustard को हंट करने वाले हैं। इनफैक्ट केवल यही नहीं, पिछले हफ्ते की ही बात है जब पाकिस्तान ने, अ, एक और दुबई के रूलर जिनका नाम है शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम और इनके साथ 5 और सदस्य थे जिनको कि हंट करने का परमिट दिया था ड्यूरिंग द 2020-2021 hunting सीजन। आप यहाँ पे देख सकते हैं द डॉन पाकिस्तान का जो न्यूज़पेपर है, houbara hunting permits issued to Dubai royals. ये जनवरी 12 की खबर है और ये वाली जो आप देख पा रहे हैं ये जनवरी 13 की खबर है जो आपके सामने हमने रखी है। नाउ सवाल ये आता है कि why is the houbara bustard hunted, क्यों असल में जो पाकिस्तान के लोग हैं वो इनको हंट करने का मौका देते हैं और क्यों ये हंट करने आते भी हैं। देखिए, जो यूएई और सऊदी अरेबिया के, और इनफैक्ट केवल यही नहीं और भी कई सारे गल्फ कंट्रीज़ के लोग जो यहाँ पे हंट करने आते हैं, उसमें दो बड़े इंपॉर्टेंट कारण हैं। पहला तो ये उनके लिए एक अच्छा खेल बन जाता है, अच्छा hunting स्पोर्ट बन चुका है, जिसकी वजह से वो यहाँ पे एक तरीके से एंजॉय करने आते हैं। लेकिन साथ ही में वो ये भी मानते हैं कि इसका जो मीट है, इसका जो मांस है, उसके अंदर कुछ एफ्रोडीजियाक क्वालिटीज़ होती हैं। एफ्रोडीजियाक को अगर आप समझना चाहते हैं तो बेसिकली वो ये समझते हैं कि अगर हम इसका मांस खाएँगे तो उनकी जो सेक्सुअल परफॉर्मेंस है या फिर सेक्सुअल प्लेजर है वो लेने का जो उनका वो और अच्छा बेहतर हो जाएगा। This is what is suppose to have aphrodisiac qualities, ऐसा माना जाता है। तो ये दो कारण हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से और कहीं ना कहीं एक स्पोर्ट्स एंजॉयमेंट की वजह से houbara bustard को हंट करने की कोशिश की जाती है by the UAE and the Saudi Arabia and other Gulf countries के जो एलीट लोग हैं वो यहाँ पे आते हैं। कितने को हंट करते हैं ये, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जानने के लिए कि असल में कितने bustards को ये हंट करते हैं। हर परमिट में जो एक इंडिविजुअल है, मान लीजिए एक परमिट में आपने 10 इंडिविजुअल्स को यहाँ पे परमिट दिया है, तो जो हर एक व्यक्ति है he can hunt a total of 100 bustards in a designated area during a 10 day safari. 10 दिन में एक इंसान 100 bustards को हंट कर सकता है। पाकिस्तान के प्रशासन ने अगर मान लीजिए 11 लोगों को परमिट दिया हुआ है तो मान के चलिए कि वो सभी लोग मिलकर 1100 bustards को मैक्सिमम हंट कर सकते हैं। बट ऐसा भी कहा गया है कि जो अरब वीआईपीज़ हैं ये अक्सर जो शर्तें होती हैं इनका हनन करते हैं, इनको नहीं मानते हैं और कई इससे कई ज़्यादा bustards को ये मारते हैं जितना कि अग्रीड अपॉन होता है। नाउ सवाल ये भी तो आता है कि असल में पाकिस्तान इनको अलाउ क्यों करता है? तो देखिए, इसका जवाब काफ़ी आसान है। पाकिस्तान अलाउ इसलिए करता है सो that वो अपने जो रिलेशंस हैं इन कंट्रीज़ के साथ अच्छे से बनाकर रख सके। इट इज़ बेसिकली एक तरीके का पाकिस्तान का सॉफ्ट डिप्लोमेसी करने का स्टाइल है, जिसके चलते वो इन प्रिंसेस को अट्रैक्ट करता है, इनवाइट करता है, और ये प्रिंसेस जो है वेल्दी हैं, पावरफुल हैं, तो हो सकता है कल को पाकिस्तान को किसी तरह की हेल्प कर सकें, कोई ग्रांट्स दे सकें या कोई प्रोजेक्ट दे सकें। इन सब चीज़ों के चलते ये सब चीज़ें पाकिस्तान यहाँ पे करता आया है। क्या पाकिस्तान के प्रशासन ने आज तक कोई स्टेप नहीं लिए? क्या पाकिस्तान की जुडिशरी ने या फिर क्या पाकिस्तान के जो कंजर्वेशनिस्ट हैं उन्होंने कोई स्टेप नहीं लिए? देखिए क्या हुआ था, 2014 की बात है, उस टाइम पर भी पाकिस्तान ने परमिट्स इशू किए थे। उस टाइम पे सऊदी अरेबिया का एक प्रिंस आया था जिसने अकेले ने मिलकर 2100 houbara bustards को हंट कर दिया था। जब ये इंसिडेंट हुआ ना 2014 में, तो ऑलमोस्ट ऐसा मान लीजिए कि पूरे देश में बहुत ज़्यादा आवाज़ें उठाई गई against this particular act by various conservationist कि आपने एक वल्नरेबल बर्ड को इतना ज़्यादा हंट करने की परमिशन कैसे दे दी। जब ये हुआ इमीडिएटली उसके बाद पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में बैन लगा दिया था कि इनके ऊपर अब हम ब्लैंकेट बैन लगा रहे हैं और हम houbara bustard को हंट करने नहीं देंगे। लेकिन अगेन उस टाइम पे पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने फिर से स्टेप लिया और ये कहा सुप्रीम कोर्ट से कि इस बैन को हटाया जाए, और सुप्रीम कोर्ट ने 2016 की शुरुआत में ही सुप्रीम कोर्ट ने इस बैन को हटा दिया था। पाकिस्तान की गवर्नमेंट के द्वारा आर्ग्यूमेंट्स क्या दिए गए थे? उन्होंने कहा था कि ये जो लोग हैं जब ये, अ, hunting करने आते हैं, शूटिंग करने आते हैं, तो ये ऐसे इलाकों में शूटिंग करने जाते हैं जो कि अविकसित इलाके हैं, अंडर डेवलप्ड एरियाज हैं। इनकी शूटिंग की वजह से वहाँ पे विकास होने का, अ, संभावना बन जाती है, और साथ ही में ये जो है अगर हम इसको बैन करते हैं तो हमारे रिलेशंस मिडल ईस्ट कंट्रीज के साथ ख़राब हो सकते हैं। जैसे ये आर्गूमेंट्स दिए गए, सुप्रीम कोर्ट ने इस बैन को लिफ्ट कर दिया था। ऑब्वियसली आई थिंक काफ़ी गलत बात है ये, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल भी अनफॉर्चुनेट बात है ये कि ऐसा नहीं करना चाहिए था। खैर अभी क्या हुआ है कि अभी फिर से जब इतने परमिट्स इशू कर दिए गए हैं तो पाकिस्तान में एक 10 साल छोटा बच्चा जिसका नाम है अहमद हसन, उसने एक याचिका फाइल कर दी है in the Islamabad High Court seeking a ban on hunting falcons and other endangered birds. आप देख सकते हैं ए एन आई न्यूज़ ने रिपोर्ट किया, after Pak allows UAE royals to hunt houbara bustard, 10 year old moves court seeking ban on endangered birds hunting. तो this is something which is very very unfortunate, जो कि अब फिर से पाकिस्तान से ऐसी न्यूज़ सामने आ रही है। आपको बताना चाहूँगा इंडिया में भी ग्रेट इंडियन bustards को शूट करने की परमिशन दी जाती थी, लेकिन बहुत पुरानी प्रैक्टिस है। 1972 के बाद इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर ब्लैंकेट बैन लगा दिया था, तब से लेके हमने कोई भी लाइसेंस इशू नहीं किया है। I think Pakistan can learn from this, और अगर houbara bustards की पॉपुलेशन को बचाना है और उनको कंजर्व करना है तो this is the required step which Pakistan government needs to take. इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.